Simple and beautiful sleeves design बनाने के लिए यहाँ पे जो है वो फ्लावर वाली लेस लेंगे। तो मैंने यहाँ पे लेस ले ली है। अब इसके अंदर से जितने फ्लावर हैं वो हम कट करके यहाँ पे इस तरह अलग करेंगे। तो मैंने यहाँ पे छोटे साइज़ के फ्लावर्स लिए हैं, आप बड़े भी ले सकते हैं। ये जो मैं डिज़ाइन बना रही हूँ बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। और उसके बाद आपको यहाँ पे प्लेन फैब्रिक ले लेना है। कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर लेंगे, यानी जो भी हमारी स्लीव्स का जो कलर होगा उससे बिल्कुल थोड़ा सा अलग हम लेंगे। उसके बाद में इस तरह से पट्टियाँ कट करेंगे और इस तरह से उसे क्रॉस में रखते हुए स्क्वायर की हम कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमें बहुत सारा जो है वो स्क्वायर बना के रेडी कर लेना है इस तरह। तो देखिए मैंने यहाँ पे जो है वो दो स्क्वायर को बनाया है, इसे यहाँ पे क्रॉस करेंगे और इस तरह से हम एक ट्रायंगल बना लेंगे। तो बस इसी तरीके का हमें ट्रायंगल की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैंने सब कट करके रख दिया है। अब हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमारी स्लीव्स को ले लेंगे और वहाँ पे हम जो है एक इंच की दूरी पर से इस तरह ट्रायंगल बनाएंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो एक ट्रायंगल अटैच करने के बाद में हम दूसरा लेंगे, उसी तरीके से फोल्ड करेंगे और इस ट्रायंगल को बिल्कुल उससे पास में ही लगाएंगे। ज़रा भी हम गैप नहीं छोड़ेंगे, बल्कि उसके ऊपर चढ़ाते हुए ही हम यहाँ पे इसे स्टिच करेंगे। उसके बाद में हम फ्लावर लेंगे और फ्लावर को बिल्कुल उसके पास में रखेंगे और उसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। एक फ्लावर रखने के बाद दूसरा इसके बाजू में बिल्कुल रखेंगे और इसके ऊपर भी हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद दोबारा से हम यहाँ पे ट्रायंगल बनाएंगे और इसके बिल्कुल करीब में रखते हुए इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। फिर सेम उसी तरीके से दूसरा भी हम बनाएंगे। अब इस प्रोसेस को हमें रिपीट करते चले जाना है, यानी सेम उसी तरीके से ट्रायंगल और फिर फ्लावर रखते जाना है और साथ में सिलाई लगाते जाना है। ये डिज़ाइन पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाती है। सिंपल अगर आप अपना प्लाजो बना रहे हैं या स्लीव्स बिल्कुल आपके साथ दी है तो आप जो है इस तरीके से बना के उसे रेडी कर सकते हैं। आपको लेस लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये बिल्कुल जो है वो लेस का ही काम करेगा जो डिज़ाइन मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो इस डिज़ाइन को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए इस तरीके से रखते चले जाएंगे हम इसके ऊपर और बनाते जाएंगे। अगर आपको लगाने में मुश्किल हो रही है तो सबसे पहले आप जो है एक लाइन ड्रॉ कर लें और उसी लाइन के ऊपर आप इस तरह से रखते चले जाएँ और लगाते चले जाएँ। ये देखिए इसे मैंने यहाँ पे लगा दिया है। तो अटैच करने के बाद में एक्स्ट्रा हमने जो एक इंच यहाँ पे फैब्रिक को छोड़ा था उसे यहाँ पे इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और इस ट्रायंगल को हम उसके अंदर इस तरह से कर देंगे कि हमारी जो सिलाई है वो दिखाई ना दे। और उसके बाद में यहाँ पे बिल्कुल किनारे पर से हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से इसे बस फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है।
तो इस तरह मैंने जो है इसके ऊपर सिलाई लगा दी। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। अब इसके ऊपर फाइनल सिलाई हमें लगानी है, तो उसके लिए हम यहाँ पे जो है इसे इस तरह से पीछे की तरफ फोल्ड करेंगे। ये देखिए अब हमारी जो डिज़ाइन है वो नीचे की तरफ हो गई है। अब यहाँ पर भी हमें बिल्कुल किनारे पर से इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरह से। तो जैसे मैंने यहाँ पे दो दो ट्रायंगल लगाया है, तो आप जो है इस डिज़ाइन को थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। ट्रायंगल में भी अलग अलग डिज़ाइन होती है। ये जो ट्रायंगल है आप दो कलर में भी यूज़ कर सकते हैं एक साथ में, या फिर इसी के साथ में आप तीन तीन ट्रायंगल भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने इसे कंप्लीट किया है। अब इसके पीछे का जो हिस्सा है आप वहाँ पे चाहें तो तुरपाई कर सकते हैं या फिर एक और सिलाई लगा सकते हैं बड़ा टाका लगा के। तो हमारी ये डिज़ाइन देखिए बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है और ये स्लीव्स के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्यारी लग रही है। देखिए बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है। तो सेम ये डिज़ाइन आप प्लाजो में बनाइए, दामन में बनाइए, आप अपने दुपट्टे में भी आराम से बना सकते हैं इस डिज़ाइन को। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।